नमस्कार, सुबह नौ बजे की नौ बड़ी खबरों के साथ हाजिर हूँ मैं ज्योत्सना पाटनी। अगले एक घंटे में मैं आपको दिखाऊँगी हर वो बड़ी खबर जिस पर रहेगी आपकी नजर। साथ ही वो खबरें भी दिखाएँगे जिनकी हैरान कर देने वाली तस्वीरें खुद अपनी कहानी बयां करती हैं। आज देश दिवाली के त्योहार के उल्लास में डूबा हुआ है, तो वहीं आज sardar patel की जन्म जयंती भी है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केवड़िया में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी पर जाकर sardar patel को श्रद्धांजलि दी और देश को एकता की शपथ दिलवाई। sardar patel की विशाल प्रतिमा के सामने आज पुलिस के साथ साथ पैरामिलिट्री फोर्सेस के जवानों ने भी अपने साहस और शौर्य का प्रदर्शन किया। राष्ट्रीय एकता दिवस के मौके पर आयोजित परेड में नौ राज्य एक केंद्र शासित प्रदेश की पुलिस टुकड़ियों के साथ साथ सोलह दस्तों ने हिस्सा लिया। वहीं अयोध्या में आज योगी आदित्यनाथ ने सुबह रामलला के दर्शन करके दिवाली के दिन की शुरुआत की है। सरहद पर जवान किस तरह से दीपावली का उत्सव, ये पर्व मना रहे हैं, उसकी तस्वीरें भी आपको दिखाएँगे। इस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केवड़िया में एकता दिवस परेड को संबोधित कर रहे हैं। आइए आपको सीधे लेकर चलते हैं।
मैं देश और दुनिया में बसे सभी भारतीयों को, भारत के शुभचिंतकों को दीपावली की अनेक अनेक शुभकामनाएँ देता हूँ। साथियों, इस बार का एकता दिवस एक और वजह से भी विशेष है। आज से sardar patel का डेढ़ सौवां जन्म जयंती वर्ष शुरू हो रहा है। आने वाले दो वर्षों तक देश sardar patel की डेढ़ सौवीं जन्म जयंती का उत्सव मनाएगा। ये भारत के प्रति उनके असाधारण योगदान के प्रति देशवासियों की कार्यांजलि है। दो वर्ष का ये उत्सव एक भारत श्रेष्ठ भारत के हमारे संकल्प को मजबूत करेगा। ये अवसर हमें सीख देगा कि असंभव से दिखने वाले काम को भी संभव बनाया जा सकता है।
जब भारत को आजादी मिली थी तो दुनिया में कुछ लोग थे जो भारत के बिखरने का आकलन कर रहे थे और अभी हमने सरदार साहब की वाणी में उसका विस्तार से बयान सुना। उन लोगों को जरा भी उम्मीद नहीं थी कि सैकड़ों रियासतों को एकजुट करके फिर से एक भारत का निर्माण हो पाएगा। लेकिन सरदार साहब ने ये करके दिखाया। ये इसलिए संभव हुआ क्योंकि सरदार साहब व्यवहार में यथार्थवादी, संकल्प में सत्यवादी, कार्य में मानवतावादी और ध्येय में राष्ट्रवादी थे। साथियों, आज हमारे पास छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रेरणा भी है। उन्होंने आक्रांताओं को खदेड़ने के लिए सबको एक किया। ये महाराष्ट्र का रायगढ़ किला आज भी साक्षात वो गाथा कहता है। छत्रपति शिवाजी महाराज ने रायगढ़ के किले से राष्ट्र के अलग-अलग विचारों को एक उद्देश्य के लिए एकजुट किया था। आज यहां एकता नगर में हम रायगढ़ के उस ऐतिहासिक किले के उसकी छवि हमारे सामने प्रेरणा का प्रतीक बन के खड़ी है। रायगढ़ किला सामाजिक न्याय, देशभक्ति और राष्ट्र प्रथम के संस्कारों की पवित्र भूमि रहा है। आज इसी पृष्ठभूमि में हम विकसित भारत के संकल्प की सिद्धि के लिए यहां एकजुट हुए हैं। साथियों, बीते 10 वर्ष तक भारत की एकता और अखंडता के लिए ये कालखंड अभूतपूर्व उपलब्धियों से भरा रहा है। आज सरकार के हर काम, हर मिशन में राष्ट्रीय एकता की प्रतिबद्धता दिखती है। इसका एक बड़ा उदाहरण है हमारा ये एकता नगर। यहां स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है और इसके सिर्फ नाम में यूनिटी है ऐसा नहीं है, इसके निर्माण में भी यूनिटी है। इसको बनाने के लिए पूरे देश के कोने-कोने से, देश के किसानों के पास से खेत में उपयोग किए औजार का लोहा पूरे देश से यहां लाया गया, क्योंकि सरदार साहब लोह पुरुष थे, किसान पुत्र थे, इसलिए लोहा, और वो भी खेत में उपयोग किए औजार वाला लोहा यहां लाया गया। यहां देश के हर कोने से वहां की मिट्टी लाई गई है। इसका निर्माण स्वयं में एकता की अनुभूति कराता है। यहां पर एकता नर्सरी बनी है, यहां विश्व वन है, जहां दुनिया के हर महाद्वीप के पेड़ पौधे हैं। यहां चिल्ड्रन न्यूट्रिशन पार्क है, जहां पूरे देश की हेल्दी फूड हैबिट्स के दर्शन एक ही जगह पर होते हैं। यहां आरोग्य वन है, जहां देश की अलग हिस्सों की आयुर्वेद परंपरा का, पौधों का समावेश है। इतना ही नहीं, यात्रियों के लिए यहां एकता मॉल भी है, जहां देश भर के हैंडीक्राफ्ट्स एक ही छत के नीचे मिलते हैं। और साथियों, ये एकता मॉल सिर्फ यहीं पर है ऐसा नहीं, हर हम देश के हर राज्य की राजधानी में एकता मॉल के निर्माण को प्रोत्साहन दे रहे हैं। एकता का यही संदेश हर वर्ष होने वाली एकता दौड़ से भी मजबूत होता है।
आजाद भारत के पहले गृहमंत्री sardar vallabhbhai patel की जन्म जयंती का डेढ़ सौवां वर्ष है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केवड़िया में संबोधित कर रहे हैं उनकी जन्म जयंती के मौके पर। आइए सीधे आपको लेकर चलते हैं।
है। बीते 10 वर्षों में देश में सुशासन के नए मॉडल ने भेदभाव की हर गुंजाइश समाप्त की है। हमने सबका साथ सबके विकास का रास्ता चुना है। आज आज हर घर जल इस योजना से बिना भेदभाव जल पहुंचाने का प्रयास हो रहा है।
स्टैच्यू ऑफ यूनिटी केवड़िया से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संबोधित कर रहे हैं, सीधे चलते हैं।
प्रयासों के तहत ही अब हम वन Nation वन इलेक्शन पर काम कर रहे हैं, जो भारत के लोकतंत्र को मजबूती देगा, जो भारत के संसाधनों का ऑप्टिमम आउटकम देगा और देश विकसित भारत के सपने को पार करने में और नई गति प्राप्त करेगा, समृद्धि प्राप्त करेगा। भारत आज one Nation one civil code यानी सेकुलर सिविल कोड की तरफ भी बढ़ रहा है।